साधू और चुए की कहाली बहुत समय पहले की बात है एक गाउं में एक साधू मंदिर में रहा करता था उनकी दिन चर्या रोजाना प्रभू की भक्ती करना और आने जाने वाले लोगों को धर्ब का उगदेश देना था गाउं वाले भी जब भी मंदिर आते तो साधू को कुछ ना कुछ दान में दे जाते थे इसलिए साधू को भोजन और वस्त्र की कोई कमी नहीं होती थी रोज भोजन करने के बाद साधू बचा हुआ खाना छीके में रखकर छट से टांग देता था समय ऐसे ही अराम से निकल रहा था लेकिन अब साधू के साथ एक अजीब सी घटना होने लगी वहे जो खाना छीके में रखता था गायब हो जाता था साधू ने परिशान होकर इस बारे में पता लगाने का निर्ने किया उसने रात को छिटकर देखा कि एक छोटा सा चूहा उसका भोजन निकाल कर ले जाता है दूसरे दिन साधू ने छीके को और उपर टांग दिया ताकि चूहा उस तक ना पौँच सके लेकिन यह उपाई भी काम नहीं आया उन्होंने देखा कि चूहा और उची छलांग लगा कर छीके पर चढ़ जाता और भोजन निकाल लेता था अब साधू चूहे से परिशान रहने लगा था एक दिन उस मंदर में एक भिखशुक आया उसने साधू को परिशान देखा और उसकी परिशानी का कारण पूछा तो साधू ने भिखशुक को पूरा किसा सुना दिया भिखशुक ने साधू से कहा कि सबसे पहले यह पता लगाना चाहिए कि चूहे में इतना उचा उचलने की शक्ति आती कहां से है उसी रात भिक्षक और साधू दोनों ने मिलकर यह पता लगाना शुरू किया कि आखिर चुहा भोजन ले जाता कहां है दोनों ने चुपके से चुहे का पीछा किया और देखा कि मंदर के पीछे चुहे ने अपना बिल बनाया हुआ है चुहे के जाने के बाद उन्होंने बिल को खोदा तो देखा कि चुहे के बिल में खाने पीने का समान का बहुत बड़ा भंडार है तब भिक्षक ने कहा कि इसी वजह से ही चुहे में इतना उपर उच्छने के शक्ति आती है उन्होंने बिल में से सारी सामगरी को निकाल लिया और सभी गरीबों में बांड दिया जब चुहा अपने बिल वापिस आया तो उसने वहाँ पर सब कुछ खाली पाया उसका पूरा आत्मे विश्वा समाप्त हो गया उसने सोचा की वे फिर से खाने पीने का समान इखटा कर लेगा यह सोच कर उसने रात को छीके के पास जाकर चलांग लगाई लेकिन आत्मे विश्वास की कमी के कारण वे नहीं पहुच पाया और सादू नहीं उसे वहाँ से भगा दिया कहाने की सीख इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि संपत्ती के अभाव में आत्मे विश्वास की कमी हो जाती है इसलिए जो भी संसाधन आपके पास हो उसका ध्यान रखना चाहिए आपके जान आपके यह जो जाती है एंप कर दो कर दो जो जाए विश्वादी इस प्याने विश्वान आपके जाती है